JAI HIND दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, लाखों केंद्रीय कर्मचारियों को गृह मंत्रालय की तरफ से दी गई है एक बड़ी सौगात, जो कि फर्स्ट अप्रैल 2024 से पहले लागू होगी। यानी कि ये होली लाखों केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक अच्छी सौगात लेके आई है, जो कि गृह मंत्रालय की तरफ से दी गई है। दूसरा, महंगाई भत्ता DA DNS allowance and DLS relief, जो कि फर्स्ट जनवरी 2024 से मिलने वाला है, उसका फाइनल लेटर जारी हो चुका है। और कोविड नाइन्टीन के कारण जो जवानों के प्रीमेच्योर रिटायरमेंट पर जून 2024 तक रेस्ट्रिक्शन रोक लगी हुई है, उसके ऊपर भी कोर्ट का फैसला आया है प्रीमेच्योर रिटायरमेंट के ऊपर। आज हम इन तीनों मुद्दों पर बात करेंगे। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, ये आपके सामने एक लेटर है जो कि 12 मार्च 2024 को जारी किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट एक्सपेंडिचर यानी व्यय विभाग की तरफ से। और ये जो ऑफिस मेमोरेंडम है, इसमें कहा गया revision of rates of DNS allowance to central government employees effective from first January 2024। First जनवरी 2024 से जो आपका महंगाई भत्ता 46% से बढ़कर 50% हुआ है, उसके लिए फाइनल ऑर्डर आ गए हैं लिखित में। और अब ये आपका जो महंगाई भत्ता है, आपको मार्च की जो सैलरी आएगी, पेंशन आएगी, उसमें ऐड होके मिल जाएगा। तो ये थी महंगाई भत्ता के संदर्भ में। अब देखिए दोस्तों, अगली खबर जो है वो निकल कर आई है टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से, जो कि 8 मार्च की खबर है, जिसमें कहा गया है AFT arm forces tribunal can't deny right to premature release from military service on certain grounds. यानी कुछ ऐसे ग्राउंड्स हैं, कुछ ऐसी समस्याएं हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए प्रीमेच्योर रिटायरमेंट को नहीं नकारा जा सकता, ऐसा इन्होंने कहा है। इसमें ये एक केस है जो कि, अ, चंडीगढ़ आर्म फोर्सेस ट्रिब्यूनल में लड़ा गया, जहां पर एक हवलदार जी हैं आर्मी मेडिकल कोर्स से, उनके घर में कुछ प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम होने के कारण उन्होंने प्रीमेच्योर रिटायरमेंट के लिए अप्लाई किया। जब उन्होंने अप्लाई किया तो ये कहकर उनके प्रीमेच्योर रिटायरमेंट को रिजेक्ट कर दिया गया कि एक तो स्टाफ की शॉर्टेज है और दूसरा जो टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट 20 प्लस 3, 20 कलर सर्विस और 3 साल एक्सटेंडेबल जो सर्विस है, एक्सटेंशन जो होता है वो, इस तरह से अभी उनको प्रीमेच्योर रिटायरमेंट नहीं दिया जा सकता। उसको लेकर वो कोर्ट में गए और कोर्ट में उन्होंने अपनी वहाँ पर अर्जी लगाई, अपनी समस्या न्यायालय के सामने रखी, तो उन्होंने कहा कि नहीं, उसके केस को रिकंसीडर किया जाए। कुछ सर्टेन ग्राउंड्स हैं, ऐसी तकलीफ़ें हैं, कुछ ऐसे ग्राउंड हैं, उन पर प्रीमेच्योर रिटायरमेंट को कंसीडर किया जाए। तो इस तरीके से ये प्रीमेच्योर रिटायरमेंट के संदर्भ में है। अब देखिए, जो गृह मंत्रालय की तरफ से तोहफा दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ को, वो क्या है? Government grant 50 percent GST relief to central police canteen, यानी CAPF, central armed police force की जो कैंटीन है उनके अंदर 50 परसेंट जीएसटी का ऑफ किया गया है, उसको रिलीफ दिया गया है। इसका बेनिफिट किस किस को मिलेगा वो देखिए, ये आपके सामने है, जैसा कि आप सभी जानते हैं। और उसका नाम क्या रखा गया है, जो नाम रखा गया है वो आपके सामने है, Kendriya Police Kalyan Bhandar. इस तरीके से अब तक जितनी भी आपके सामने वो कैंटीन है, 1700 से ज़्यादा कैंटीन है जो वेरियस कंट्री में लोकेशनों पर हैं। अब इनके अंदर 50 परसेंट जीएसटी रिलीफ मिलेगा। जितने भी हमारे सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स के जवान हैं वो और उनके परिजनों को। इसमें आते हैं CRPF, BSF, CISF, ITBP and SSB, और इसी के साथ और भी हैं जो कि जैसा आप यहाँ देखें बीपीआरडी एंड एनसीआरबी, इन सभी को बेनिफिट मिलेगा। जिस तरीके से सेना के लिए सीएसडी कैंटीनें हैं, उसी तरीके से अब इनके लिए भी जो हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान हैं, जो हमेशा सिक्योरिटी देने के लिए हमेशा तत्पर हाजिर रहते हैं, उनको ये बेनिफिट मिलना शुरू होगा। ये जितने भी हमारे अर्धसैनिक बल पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान हैं, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट के हों, उनका भी कंट्रीब्यूशन सेना से कम नहीं है। वो भी हमेशा सर्वोच्च सेक्रीफाइस के लिए हाजिर रहते हैं, इसलिए उनको भी सेना की तर्ज पर ही सीएसडी जैसी फैसिलिटी मिलनी चाहिए थी, पहले से ही मिलनी चाहिए थी। चलो, जब जागो तभी सवेरा, अभी उनको ये शुरू हुआ है, अच्छी बात है, और इसमें और भी फैसिलिटी ऐड ऑन होनी चाहिए। तो दोस्तों, ये थी जानकारी आज की इस वीडियो में DA से संबंधित, आपके प्रीमेच्योर रिटायरमेंट से संबंधित और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स बल के लिए जो सी कैंटीन के अंदर 50 परसेंट जी ऑफ की गई है, इसके संदर्भ में। फिर मिलेंगे इसी तरह की आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई किसी अन्य जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।